Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर 67 विषय विज्ञान कक्षा 10 हमारी डेट 13 जनवरी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट में जो हम आपका पार्ट पढ़ रहे थे जीव जनन कैसे करते हैं, उसी के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, आवृत बीजी पौधों में यौन प्रजनन, ठीक है, एंजियोस्पर्म्स कैसे जो पौधे हैं उसमें यौन प्रजनन होता है, ठीक है, किससे, आवृत बीजी। देखो यहाँ पे क्या होता है, जो फर्टिलाइजेशन होता है पौधों में। अब यहाँ पे आपको क्या होता है, देखो परागकणों द्वारा निर्मित नर बीज डिप्लोइड युग्मज का निर्माण करने के लिए बीजांड में मौजूद मादा युग्मक के साथ मिल जाता है। क्या होता है, मादा युग्मक है और जो नर युग्मक है वो दोनों मिलकर ही भ्रूण बनाते हैं, तो भ्रूण के रूप में वो विकसित होकर एक नया पौधा बनता है, राइट। तो पराग कणों को परागण नामक प्रक्रिया द्वारा, कौन सी प्रक्रिया होती है, परागण, इस प्रक्रिया के द्वारा पुंकेसर से वृत्तिकाग्र में स्थानांतरित किया जाता है, ठीक है। सो जो या तो एक ही पौधे स्वपरागण या फिर भिन्न पौधे पर परागण में हो सकता है, क्लियर, मतलब आपस में एक एक दूसरे पौधे में भी हो सकता है और एक खुद के पौधे में भी हो सकता है, ठीक है। तो पर पर परागण जो है, पर परागण जीवित परागकणों जैसे मनुष्य, जानवर, कीड़े आदि, इनके साथ अजैविक माध्यम जैसे वायु, हवा, पानी की मदद से किया जाता है, ठीक है। जब एक परागकण एक उपयुक्त वर्तिकाग्र तक पहुंचता है तो यह पराग नली क्या होती है, पराग नली बनने के लिए अंकुरित होता है, जिसके माध्यम से दो नर युग्मक बीजांड तक पहुंचते हैं। निषेचन के बाद एक भ्रूण बनता है और बीजांड एक बीज में परिवर्तित हो जाता है। तो अंकुरण से पहले निष्क्रियता, ठीक है, सुप्तावस्था की अवधि से गुजर सकता है, ठीक है। यहाँ पे ये क्या कह रहा है, ये आपको पता है यहाँ पे किस तरीके से जो ये इसमें आपको बताया था मैंने अंडाशय में क्या होता है, ये पहले परागकण होता है। परागकण क्या होता है, ये एक मतलब यह क्या करता है, वहाँ तक पहुँचाने का काम करता है, इसको जो मादा युग्मक तक पहुँचाने का काम करता है नर युग्मक को, ठीक है। उसके बाद ये क्या करेगा, इस पराग नली में से जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे ये जाएगा, ये क्या हो, ये क्या है, अंडाशय है, ठीक है, ये क्या है, मादा युग्मक है। आपस में फिर ये दोनों यहाँ पर मिलते हैं, जहाँ से क्या होता है, भ्रूण बनता है, जिसके बाद पौधा बनता है, ठीक है। तो अंडाशय तेजी से बढ़ता है। अब देखो अंडाशय तेजी से अब क्या कर रहा है, बढ़ता है और फल के स्वरूप में पकता है। तो इस बीच जो पंखुड़ियाँ हैं, बाह्य दल है, पुंकेसर शैली और वृत्तिकाग्र है, वो क्या कर रहे हैं, सिकुड़ कर गिर जाते हैं। तो बीज में भविष्य का जो पौधा है या भ्रूण होता है, जो अंकुरण नामक प्रक्रिया द्वारा अनुकूल परिस्थितियों में अंकुर के रूप में विकसित होता है, जैसे ही फूटता है बीज, ठीक है, हो जाता है अंकुर। तो बीजों में बीज पत्रों के रूप से संग संग्रहित भोजन होता है, जो उन्हें सुप्त अवधि में जीवित रहने की मदद करता है। मतलब जब तक वो क्या होता है, ग्रो कर रहा है, तब तक क्या होता है, बीज में क्या होता है, बीज पत्रों के रूप में संग्रहित भोजन होता है, उनके अंदर ऑलरेडी स्टोर होता है, जिसको वो उस टाइम पे मतलब अपने जिस टाइम यूज़ में लेते हैं उस टाइम पे, ठीक है। तो बीजों में या तो एक बीज पत्र, एक बीजपत्री या फिर दो द्विबीजपत्री हो सकते हैं, ठीक है।
अब देखो, ये तो पौधों की बात थी, अब मानव में प्रजनन देखो तो मनुष्य में यौवन की शुरुआत में शरीर में कई रूपात्मक और शारीरिक परिवर्तन होते हैं, ठीक है। जैसे आप में, जैसे जो एज बढ़ती रहती है जैसे जैसे, तो जो हमारा शरीर है उसके अंदर बहुत सारी प्रक्रियाएँ होती हैं। तो इन परिवर्तनों का कारण है अलग अलग हार्मोन स्रावित होना। क्या होते हैं उस टाइम पे सबसे ज़्यादा हार्मोन हमारे सिक्रीट होते हैं, निकलते हैं। तो नर जो एंड्रोजन है उसका उत्पादन करते हैं, जबकि जो मादा है वो मुख्य रूप से अपनी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ वृषण और अंडाशय में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन का उत्पादन करती हैं, ठीक है। तो यह बालों की वृद्धि और प्रजनन अंगों की यौन परिपक्वता की प्राप्ति जैसे माध्यमिक यौन लक्षणों के विकास के लिए जिम्मेदार है। कहने का मतलब है कुछ द्वितीय लैंगिक लक्षण जो होते हैं पुरुष महिलाओं में अलग अलग होते हैं जो देखने को मिलते हैं। जैसे कि महिलाओं में स्तन ग्रंथियाँ, स्तन का विकास होता है, ऊंची आवाज़, शरीर का आकार और मासिक धर्म, जबकि पुरुषों में कर्कश आवाज़ आदि, ठीक है। मतलब लड़कों की आवाज़ बहुत ज़्यादा एकदम से ऐसे चुभती है ना, इस तरीके की हो जाती है, है ना। और लड़कियों में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, ठीक है, जो शरीर का आकार वगैरह इस तरीके से बदलता रहता है। तो ये सारी जो आ, मतलब ये किस, ये क्या है, ये द्वितीय लैंगिक के लक्षण है पुरुष में और महिलाओं में। उसके बाद है प्रजनन आयु के दौरान जो उसके जीवन काल तक रहता है, शुक्राणु या पुरुष युग्मक उत्पन्न होते हैं। हालांकि महिलाओं में मासिक धर्म चक्र या मुनार्च के शुरुआत मादा युग्मक डिंब के उत्पादन कर देती है। 45 से 50 वर्ष की आयु तक पहुंचने पर महिलाओं में डिंब का उत्पादन बंद हो जाता है। इस स्तर पर मासिक धर्म बंद हो जाता है और इसे रजोनिवृत्ति कहा जाता है। रजोनिवृत्ति क्या होती है? जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है लड़कियों की, वो स्टार्ट होती है उस टाइम पे, है ना, जो प्यूबर्टी की जो एज होती है, ठीक है, यौवन जो जब आता है, लेकिन 40 से 50 साल की उम्र में वो बंद हो जाता है। तो बंद होने की उस अवस्था को हम क्या बोलते हैं? रजोनिवृत्ति बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं आपके क्वेश्चन आंसर। तो आज की वर्कशीट में ये चार प्रश्न आपको दिए गए हैं, फटाफट से इन चारों के हल कर लेते हैं। पहला प्रश्न है, मानव नर और मादा में गौण यौन लक्षण क्या है नर और मादा में? तो देखो महिलाओं में तो जो स्तन ग्रंथि है, स्तन का विकास होता है, ऊंची आवाज़ हो जाती है, शरीर के आकार में बदलाव आता है, मासिक धर्म, जबकि पुरुषों में कर्कश आवाज़ आदि गौण यौन लक्षण है, ठीक है। ये सारे लक्षण दिखाई देते हैं महिलाओं में और नर में और मादा में। क्लियर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, परागणक क्या करते हैं? क्या करते हैं परागणक? परागणक ऐसे जीव हैं जो पराग को फूलों तक लेकर जाते हैं, ठीक है। तो यह पौधों की यौन कोशिका है, उदाहरण जैसे मधुमक्खी, ठीक है, ये लेकर जाती है इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट है तीसरा है, क्या स्वपरागण के लिए भी परागण आवश्यक है? बिल्कुल हाँ, स्वपरागण के लिए भी परागण आवश्यक है, चाहे अपने ही पौधे में परा करना हो, परागण करना हो, लेकिन उसका जो परागणक है वो ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि वो पहुंचना जो गैमेट है, युग्मक है, जो नर युग्मक है, वो मादा युग्मक तक पहुँचना ज़रूरी है। तो वो पहुँचने का ज़रिया परागणक ही तो बनेगा, ठीक है। ये हो गया प्रश्न तीन। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार। एक पौधे में नीचे निषेचित स्त्रीकेसर का एक नामांकित रेखा चित्र लिखिए, खींचिए। आपको क्या करना है, ये चित्र बनाना है। अगर आपको इससे इजी एनसीईआरटी में दिख जाए तो आप वो भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर क्या है, परागकणक है जो कण है जो एक पौधे से दूसरे पौधे में जाते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या आता है हमारा वर्तिकाग्र है जो चिपचिपा होता है थोड़ा सा, जो उस पर चिपक जाते हैं ताकि वो कैच कर सके और अंदर अपने अंडाशय तक उसको नीचे मादा युग्मक तक लेकर जा चक, जा चुके, जा सके भ्रूण बनाने के लिए, ठीक है। ये नर युग्मक है, ये परागनली में से जाता है, ठीक है, और यहाँ पे मादा युग्मक के पास पहुंचकर यहाँ पे मिल जाते हैं जो भ्रूण बनाते हैं और उसके बाद पौधा विकसित होता है, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर चार। तो ये चार प्रश्न आज आपकी वर्कशीट में दिए गए थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.